नमस्कार, आप देख रहे हैं pol khol post. Madhya Pradesh के गुना में दिल दहलाने वाला हादसा हुआ था। आपको बता दें, यहां बस और डंपर की आमने सामने टक्कर हो गई थी, जिसके चलते टक्कर होते ही बस पलट गई और उसमें आग लग गई थी। हादसे में 13 लोग जिंदा जल गए, 25 लोगों ने बस के कांच को तोड़कर अपनी जान बचाई। इस हादसे पर मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने दुख व्यक्त किया है। उन्होंने बस दुर्घटना के जांच के आदेश दिए हैं। सीएम यादव ने मृतकों को 4-4 लाख रुपए की आर्थिक सहायता देने की घोषणा की है और घायलों को 50-50 हजार रुपए की सहायता दी जाएगी। उन्होंने कहा है, घटना के सभी बिंदुओं पर जांच की जाएगी एवं परिवहन विभाग के अधिकारियों को निर्देश दिए कि इस तरह की दुर्घटनाएं दोबारा न हो। आपको बता दें, बस नंबर MP 08 P 0199 27 दिसंबर को करीब 8:30 बजे गुना से आरोन के लिए निकली। वहां से निकलने के बाद तकरीबन 25 मिनट बाद बजरंगगढ़ थाने से 5 किलोमीटर पहले उसकी टक्कर तेज रफ्तार डंपर से हो गई और यह हादसा इतना भयानक था कि टक्कर होते ही बस पलट गई और उसके पलटते ही उसमें आग लग गई। जब तक लोग कुछ समझ पाते तब तक आग ने विकराल रूप धारण कर लिया था। इस दिल दहला देने वाले हादसे में 13 लोग उसी वक्त जिंदा जल गए थे। बताया जा रहा है, सिकरवार ट्रेवल्स की ये बस साल 2022 की 17 फरवरी से अनफिट थी, उसके बावजूद इसे चलाया जा रहा था। चौंकाने वाली बात यह है कि इस बस का कोई बीमा भी नहीं था। इस मामले में rto की लापरवाही सामने आती दिखाई दे रही है। हादसे को लेकर पुलिस का कहना है कि 5 शवों को बरामद कर लिया गया है, बाकी शवों को खोजने की कोशिश की जा रही है। बस के जल जाने की वजह से शवों की पहचान करने में खासी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। हादसे के बाद सीएम मोहन यादव ने मृतकों को 4-4 लाख रुपए की आर्थिक सहायता और घायलों को 50-50 हजार की आर्थिक सहायता देने की घोषणा की है। सीएम मोहन यादव ने अस्पताल जाकर घायल लोगों से मिले और प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए अपनी बात आगे कही। आप वीडियो में देख पाएंगे कि उन्होंने क्या कहा है।
मैं अभी गुना कल जो हादसा हुआ था उनके पीड़ितों से, घायलों से, सभी से मिलकर के आया हूँ और मेरे मन में इसकी बड़ी पीड़ा है कि ये घटना बड़ी दुखद हुई है। मतलब सरकार सभी पीड़ितों और पीड़ित परिवारों के साथ खड़ी है। हमारी संवेदनशील सरकार है। इस नाते से मैंने कल कुछ घोषणा भी की थी और वो उन घोषणाओं के आधार पर जो घायल हैं उनसे कहा कि इनका अच्छे से अच्छा हॉस्पिटल में जाकर के भी इलाज कराने की ज़रूरत है तो इलाज भी कराएंगे। दूसरा, जांच समिति का मैंने निर्देश जारी किए आज वहीं पे स्पॉट पे ही, चूँकि rto की जवाबदारी थी, उनको गाड़ियों को चेक करना चाहिए था। अगर फिटनेस अगर अन्य अन्य पेपर की कमी है तो स्वाभाविक रूप से उनकी जवाबदारी बनती है। ऐसे सीएमओ जो फायर ब्रिगेड के लिए उनके दृष्टि से भी उन पर मैंने कहा दोनों को सस्पेंड किया जाए। और इसके लिए बड़े अधिकारियों के लिए भी मैंने सीएस को निर्देश जारी किए हैं, कलेक्टर एसपी को, चूँकि उनकी भी जवाबदारी बनती जिले के अंदर ऐसे कोई अगर बगैर परमिट की गाड़ियां चलती है तो उसके बारे में वो भी अपनी आवश्यक सतर्कता बरतें।
साथ ही साथ परिवहन विभाग चूँकि जवाबदार विभाग है और परिवहन विभाग अगर प्रदेश भर में वाहन पंजीयन की बाकी कामों की जवाबदारी लेती तो इसके पंजीयन करने के लिए परिवहन के प्रदेश के बड़े अधिकारियों पे और संबंधित और उच्चस्थ अधिकारियों पे भी बात करते हुए इसमें उन पे भी कठोर कार्रवाई का मैंने CS को निर्देश दिए हैं और उम्मीद करता हूं कि इस प्रकार की घटनाओं को हमारी सरकार कभी नहीं दोहराने देगी। जो हो सकता हम जरूर मदद करेंगे। मेरी अपनी ओर से एक बार सभी कानून व्यवस्था के अंतर्गत राज्य सरकार की जनता को ये आश्वासन है कि हम सब मिलकर संवेदनशील तरीके से सारे मसलों को देखते हैं और उम्मीद करते हैं कि ऐसी हृदय विदारक घटना दोबारा ना हो।
ऐसी ही खबरों से जुड़ी जानकारी के लिए बने रहें pol khol post पर। धन्यवाद।